ओके, आज हम डिस्कस कर रहे हैं गवर्नर। लास्ट लेक्चर में हमने पढ़ा था प्रेसिडेंट के बारे में। प्रेसिडेंट और गवर्नर दोनों ही सेम डेस्टिनेशन है, एक सेंटर में और दूसरी स्टेट में, इसलिए दोनों में बहुत सारी सिमिलरिटीज़ भी है। तो हम जब गवर्नर पढ़ेंगे तो बहुत सारी चीज़ें आपको क्लियर हो जाएगी। गवर्नर आपका जो आता है वो आता है स्टेट एग्जीक्यूटिव में, ठीक है। सिक्स्थ पार्ट और आर्टिकल 153 टू आर्टिकल 167 डील करता है स्टेट एग्जीक्यूटिव को। स्टेट एग्जीक्यूटिव में कौन कौन होते हैं? Governor, chief minister, council of ministers state वाली, और सेंटर में आपका अटॉर्नी जनरल होता है और यहाँ पर स्टेट में एडवोकेट जनरल होता है, ठीक है। उसके बाद जो गवर्नर होता है वो होता है chief executive head of state, okay. और आपका सेवेंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट है 1956, जो कि हमें क्या बताता है कि एक ही पर्सन एक या एक से ज़्यादा स्टेट्स का गवर्नर भी हो सकता है, ठीक है। अब बात आती है अपॉइंटमेंट पे। जो प्रेसिडेंट है वो इनडायरेक्टली अपॉइंट होते हैं, बट जो गवर्नर है वो ना ही डायरेक्टली और ना ही इनडायरेक्टली अपॉइंट होते हैं। उसे कौन अपॉइंट करता है? प्रेसिडेंट, और वो अपने प्लेजर के अकॉर्डिंग अपॉइंट करता है, ठीक है। 1979 में सुप्रीम कोर्ट की एक वर्डिक्ट थी जिसमें कहा था कि गवर्नर जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसके अंडर की एक एम्प्लॉयमेंट नहीं है कोई भी, ठीक है। गवर्नर एक इंडिपेंडेंट बॉडी है। अब हमने जो अडॉप्ट किया है वो क्या है? कैनेडियन मॉडल अडॉप्टेड, ठीक है। एक अमेरिकन मॉडल है, वहां पर जैसे सीएम इलेक्ट होते हैं वैसे ही गवर्नर भी जो स्टेट्स के हैं वो इलेक्ट होते हैं, बट यहाँ पर इलेक्ट नहीं होते हैं, प्रेसिडेंट जो सेंटर है वो अपॉइंट करता है गवर्नर को, लाइक कनाडा, ठीक है। इसके बाद आती है क्वालिफिकेशन। क्वालिफिकेशन जो कॉन्स्टिट्यूशन में है वो तो दो ही दी हुई है कि 35 इयर्स की एज होनी चाहिए और इंडियन सिटीजन होना चाहिए, ठीक है। बट जो एडिशनल कन्वेंशन हैं जो फॉलो की जाती है वो ये है कि शुड बी एन आउटसाइडर, मतलब अगर हिमाचल में कोई गवर्नर आ रहा है तो वो हिमाचल का नहीं होना चाहिए, ठीक है। President should consult CM of concern state before appointing governor, ठीक है। प्रेसिडेंट को गवर्नर अपॉइंट करने से पहले वहां का जो सीएम है उससे कंसल्ट जरूर करना चाहिए, ठीक है। ये दो कन्वेंशन है एडिशनल। उसके बाद कंडीशंस आती है, he should not hold office of profit, ठीक है, वही प्रेसिडेंट वाला, उसे राजभवन मिलता है स्टेट का, ठीक है। सैलरी और उसकी जो सैलरी है वो कौन डिटरमाइन करता है? पार्लियामेंट। और प्रेसिडेंट की तरह ही वो भी सारे क्रिमिनल चार्जेस से फ्री होता है, ठीक है। ओथ, जो ओथ ली जाती है वो इंपॉर्टेंट नहीं है, बट कौन लेता है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Chief justice of concerned high state high court, ठीक है। जिस भी स्टेट में जा रहा है वहां के जो चीफ जस्टिस है हाई कोर्ट का, वो उनकी जो ओथ है उसको एडमिनिस्टर करेगा। उसके बाद आता है टर्म, फाइव इयर्स का टर्म होता है, बट ये टर्म स्पेसिफिक नहीं है, ठीक है। ये प्लेजर ऑफ प्रेसिडेंट के अकॉर्डिंग ये करता है, वेरी करता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे गवर्नर है वो वैसे माना जाता है कि जो सेंटर में रूलिंग पार्टी है उसका एक नॉमिनी है, सिंबॉलिक हेड है, ठीक है। तो प्रेसिडेंट चाहे तो किसी भी टाइम किसी भी गवर्नर को हटा सकता है या उसे ट्रांसफ़र कर सकता है किसी भी दूसरे स्टेट में, या फिर उसे एक या एक से ज़्यादा का गवर्नर बना सकता है, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि टेन्योर खत्म होने के बाद ही ये सारी चीज़ें की जाए, पहले भी की जा सकती है, ठीक है। और pleasure of president is not justiciable. Supreme Court ने कहा है कि जो ये प्रेसिडेंट का प्लेजर है कि कब उसने रखना है कब नहीं रखना है, इस पे ये जस्टिसेबल नहीं है, ठीक है। उसके बाद जो chief justice of concern state high court है, अगर जो गवर्नर है उनकी पोजीशन वेकेंट हो जाती है किसी भी रीजन से, चाहे डेथ हो चाहे उन्होंने रेजिग्नेशन दे दिया हो, तो कुछ टाइम के लिए टेम्पररी गवर्नर कौन बन सकता है? चीफ जस्टिस, जिन्होंने की ओथ एडमिनिस्टर की है। अब देखते हैं पावर फंक्शंस गवर्नर के। सबसे पहले आते हैं एग्जीक्यूटिव पावर्स। एग्जीक्यूटिव में वो क्या करता है, सीएम को अपॉइंट करता है और council of minister of state को अपॉइंट करता है, ठीक है। देखिए चार स्टेट से ध्यान रखिएगा, छत्तीसगढ़, झारखंड, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, ठीक है। इन चार स्टेट्स में एक एक्स्ट्रा मिनिस्टर होता है, that is tribal minister, ठीक है। उसे भी कौन अपॉइंट करता है? गवर्नर। और आर्टिकल 165 किसे डील करता है? एडवोकेट जनरल, इसे भी कौन अपॉइंट करता है? गवर्नर। और ये किसे अपॉइंट करते हैं? Chairman and members of state public service commission. ध्यान रखिए अपॉइंट करते हैं, डिसमिस कौन कर सकता है? ओनली प्रेसिडेंट, not governor, ठीक है। और ये क्या करते हैं? रेकमेंड करते हैं प्रेसिडेंट रूल अंडर आर्टिकल 356, ठीक है। अगर जो स्टेट की कॉन्स्टिट्यूशन मशीनरी है वो ठीक से काम नहीं कर रही है तो कौन रेकमेंड करेगा? गवर्नर प्रेसिडेंट को कि यहाँ पर प्रेसिडेंट रूल लगना चाहिए या नहीं। दूसरा most important, acts as chancellor of universities, ठीक है। क्वेश्चन भी आया था ये कि गवर्नर जो वाइस चांसलर को ही क्यों अपॉइंट करता है? क्योंकि वो खुद होता है चांसलर यूनिवर्सिटीज़ का, स्टेट की। नेक्स्ट is legislative powers, ठीक है। 176 आर्टिकल किससे डिनोट करता है? Special address to state legislature by the governor, ठीक है। जैसे प्रेसिडेंट एड्रेस करता है पार्लियामेंट को, वैसे ही गवर्नर एड्रेस करता है आपकी लेजिस्लेटिव, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली को। देखिए गवर्नर और प्रेसिडेंट में बहुत ज़्यादा चीज़ें सिमिलर है, बस आर्टिकल्स का फ़र्क है, उन्हें आप थोड़ा सा याद करिए, बाकी रिलेट करके पढ़िएगा। He can appoint any member to preside assembly, ठीक है। जब स्पीकर और डेप्यूटी स्पीकर दोनों के पद जो है वो खाली हैं, ठीक है, तो वो किसी भी मेंबर की, असेंबली के किसी भी मेंबर को एट रैंडम, ठीक है, कह सकता है कि आप इस असेंबली को प्रिसाइड कीजिए। वन सिक्स्थ नॉमिनेट करता है स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल में। देखिए स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल आपकी सात स्टेट्स में ही है, और अब सातवां उसमें जे एंड के था, तो जे एंड के अब स्टेट नहीं रहा है, ये तो यूनियन टेरिटरी बन गया है। तो अब ध्यान से याद रखिएगा इसे कि छः स्टेट्स में है और दो यूनियन टेरिटरी, एक यूनियन टेरिटरी में है, सॉरी जे एंड के एक यूनियन टेरिटरी में है, ठीक है। और अब छह स्टेट्स कौन कौन से हैं वो आपको पता होनी चाहिए। देखिए आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, ठीक है, कर्नाटका, महाराष्ट्र और यूपी बिहार। <clears throat> फिर नेक्स्ट है लेजिस्लेटिव पावर्स में एक मेंबर स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में अपॉइंट करता है, ठीक है, जो कि किससे होना चाहिए? एंग्लो इंडियन कम्युनिटी से, ठीक है।
आर्टिकल 123 क्या बोलता है? Power of president to promulgate ordinance. और आर्टिकल 213 क्या बोलता है? Power of governor to promulgate ordinance. Ordinance आपने पढ़ चुके हैं। नेक्स्ट आते हैं, जब कोई भी बिल गवर्नर के पास आता है तो वो उसे क्या कर सकता है? पहला, एसेंट दे सकता है, विदहोल्ड कर सकता है और रिटर्न कर सकता है अगर वो मनी बिल नहीं है। ये चीज़ें तो हमने प्रेसिडेंट के केस में पढ़ी थी, बट यहाँ पे एडिशनल है एक एक्स्ट्रा जो कि आर्टिकल 201 में मेंशन की गई, वो क्या है? रिजर्व बिल फॉर प्रेसिडेंट। कोई ऐसा बिल आता है जो कि जैसे फंडामेंटल राइट्स को वायलेट कर रहा है, डीपीएसपी को वायलेट कर रहा है, ठीक है, आपका 31 ए आर्टिकल है राइट टू प्रॉपर्टी, उसके रिगार्डिंग कोई ऐसा आर्टिकल आ जाता, बिल आ जाता है, तो उसमें क्या करता है जो वो गवर्नर है वो जो प्रेसिडेंट है उसके लिए बिल को रिजर्व कर लेता है। फाइनेंशियल पावर्स में क्या आता है कि स्टेट बजट देखता है वो, ठीक है, और जो भी मनी बिल्स है वो उसकी प्रायर रिकमेंडेशन से ही अपॉइंट होते हैं, ठीक है, और स्टेट फाइनेंस कमीशन को कॉन्स्टिट्यूट करता है, ठीक है, हर पाँच साल में। उसके बाद आते हैं judicial powers. Article 161 power of governor to pardon, ठीक है, बट ध्यान रखना डेथ सेंटेंस और कोर्ट मार्शल को गवर्नर पार्डन नहीं कर सकता, ठीक है। आर्टिकल 217 है कि अपॉइंटमेंट ऑफ हाई कोर्ट के जजेस, ध्यान रखिएगा हाई कोर्ट के जजेस अपॉइंट कौन करता है? प्रेसिडेंट, not governor, ठीक है, बट उसमें कंसल्ट किया जाता है स्टेट गवर्नर को। और आर्टिकल 233 क्या है? अपॉइंट डिस्ट्रिक्ट जजेस, जो डिस्ट्रिक्ट के जज है उन्हें अपॉइंट करता है गवर्नर, ठीक है, और वो किसी भी पर्सन को जुडिशियल सर्विसेज में अपॉइंट कर सकता है, बट हाई कोर्ट और स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन की जो है कंसल्टेशन से, ठीक है। अब डिस्कस करते हैं गवर्नर से जुड़े कुछ आर्टिकल्स, ठीक है। आर्टिकल 153 ये डिनोट करता है गवर्नर ऑफ स्टेट्स को, ठीक है। फिर 154 डिनोट करता है एग्जीक्यूटिव पावर ऑफ स्टेट को। क्वालिफिकेशन जो गवर्नर के लिए है कॉन्स्टिट्यूशन में जो दो ही क्वालिफिकेशन है वो किसमें आती है? आर्टिकल 157 और 161 पता है हमें power of governor to pardon. 163 है council of ministers to aid and advise governor, ठीक है, जैसे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो सेंटर की होती है वो प्रेसिडेंट को एडवाइस करती है। 165 एडवोकेट जनरल की appointment. 176 special address by governor to state legislature, ठीक है। आर्टिकल 200 एसेंट टू बिल्स, ठीक है। Article 201 reserve bill for president, president के लिए जो बिल रिजर्व करता है governor. 213 promulgate ordinance. Article 233 appointment of district जजेस by governor. Article 217 and article 234, ये आप बताएँगे कमेंट सेक्शन में लिख के कि क्या है, अभी भी हमने पढ़े हैं। दूसरा, दूसरा क्वेश्चन बताएँगे कि value of MLA of vote of MLA of HP, president के इलेक्शन में जो हिमाचल के जो एमएलए हैं उनके वोट की वैल्यू कितनी है, ये भी आप कमेंट सेक्शन में लिख के बताएँगे, ठीक है। फिर आइए एमसीक्यू करते हैं कुछ डिस्कस गवर्नर से रिलेटेड। पहला एमसीक्यू है Which state does not have tribal minister? किस स्टेट के पास ट्राइबल मिनिस्टर नहीं है? देखिए अभी हमने पढ़ा झारखंड में तो है, ये ऑप्शन नहीं है, उड़ीसा में भी है, ठीक है, और मध्य प्रदेश, ये सारा ट्राइबल एरिया है। चौथा कौन था? चार स्टेट्स पढ़े थे हमने, ठीक है, चौथा था छत्तीसगढ़। तो इसका मतलब है तेलंगाना करेक्ट आंसर है, तेलंगाना में ट्राइबल मिनिस्टर नहीं है। नेक्स्ट है which article deals with appointment of जजेस of high court by president. ठीक है, कौन सा आर्टिकल है? देखिए अभी अभी आपको कमेंट सेक्शन के लिए भी दिया है आर्टिकल 217, तो इसका करेक्ट आंसर है आर्टिकल 217। फिर है which state does not have bicameral legislature. Bicameral legislature होता है मतलब स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली भी हो और स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल भी हो, ठीक है, उसको बोलते हैं बाईकैमरल। तो मैंने आपको बताया था पहले सात स्टेट्स में हुआ करता था, अब जम्मू कश्मीर स्टेट नहीं है तो अब छह स्टेट में है। छह स्टेट मैंने आपको बताए थे, एपी आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, यूपी, बिहार, महाराष्ट्र, कर्नाटक। तो यहां पर मध्य प्रदेश इसका राइट आंसर हो जाएगा, मध्य प्रदेश में नहीं है बाइकैमरल लेजिस्लेचर। उसके बाद which Supreme Court verdict says that governor is not an employment under central government? The answer is 1979 Supreme Court verdict. देखिए यहाँ पर जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट मुझे लगता था एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से वही डिस्कस किया है मैंने। बाकी आप और ज़्यादा डेप्थ के लिए Polity Laxmikant पढ़ सकते हैं, उसी का थर्टी चैप्टर है ये। Okay, that's the end of the chapter. Okay, thanks for listening, God bless you all.